कि अज़ आज वेलकम बैक टू मैं चालाइन इंटिग्रेटेड कोडिंग आज आप थोड़े से शॉक्ट से हो गए कि आज कंप्यूटर स्क्रीन कहा गई अज़ थोड़ा सापको लिक कर समझाना था जो मैं कंप्यूटर स्क्रीन बने कर सकता तो आज हम नहीं बोला था कि हम बढ़ाएंगे सॉर्टिंग इस शॉर्टिंग क्या होती है यह तो असेंडिंग में लगा दो यह तो डिसेंडिंग में लगा दू तो बड़ा लिखना इस इस कॉल्ट स्कॉंटिंग किसी इसकी लिस्ट की स्कॉंटिंग ठीक है आपका बुक में सुभितार ओडा में चेप्टर नमबर टैन है तो हम सॉर्टिंग करेंगे आज का टॉपिक देखता है दोनोंगर कवर कर सकते हैं बबल सॉर्ट और इंसर्शन सॉट तो दोनों किस लेवस में तो यही दो हैं बाकी देखते हैं एडवांस में जो करवाएंगे तो पहले हम देखेंगे बबल सॉर्ट ठीक है तो तो बबल सॉर्टिंग में क्या होता है देखो जैसे मान लेते हैं आपको यह लिस्ट दे रखिया 12,14,9 तो आपको इसको सॉर्ट करना है तो अब तक आप जैसे सॉर्टिंग करते थे कि आपने देख लिया कौन सा बढ़ा है आपने उठा के सबसे पहले रख दिया सॉर्टिंग कौन से चोटा है फिर उठाके सबसे पहले रख दिया तो अब उसके लिए आपको कोड बनाना है तो आपकी एक हेल्ट के लिए मैं बता दू कि बबल सॉर्ट में दो फॉर लूप्स होते हैं अब दो फॉर लूप्स होते हैं एक के अंदर एक नेस्टेट फॉर्ट जो आपने पढ़ा था उसका एक्जाम्पल आ गया है ठीक है तो एस्जूम कर लेते हैं कि एक होता है के मतलब फॉर वर्यवले कोता है कंल ला ओते ह। दूसरा होता है आई टिक है बाहर वाले का अंदर रवले का आई ओके सो अब हम को क्या करना है देखो दो variable है हमारे पास दो for loops है हमारे पास तो अब हमको start करनी है sorting तो देखो पहला sorry ध्यान नहीं रहा हूँ पहला iteration देखो 12,14 9,8 1,3 यह आपके पास list है अब case equals to 0 case equals to 0 मतलब की बाहर वाला for पहली बार चला तो उसके लिए I is equals to 0 I is equals to 1 ऐसे करके number of iteration होगी जब तक आपका देखो मैं बताता हूँ अब पहले वाले में हमारा क्या चेक होगा 12,14,9 8,1,3 तो पहले वाले में यह चेक होगा क्या यह दोनों छोटे है मतलब इन दोनों में से कौन सा सोटा है 12 चोटा है 12 अपनी जगा पर है ठीक है तो ऐसे लिख देंगे 12,14,9,8,1,3 फिर चेक होगा इन दोनों में से कौन सा सोटा है 9 चोटा है ना तो we will swap swap मतलब जगा बतल देंगे जैसे यह दोनों हैं तो इनकी जगा ऐसे बतल गई तो इसका मतलब swap ठीक है तो i is equals to 2 के लिए 12,9,14,8,1,3 अब देखा जाएगा इन दोनों में से कौन सा सोटा है 8 सोटा है we will swap ठीक है 12,9,8,14,1,3 अब देखा जाएगा इन दोनों में से 12,9,8,1,4,3 अब इन दोनों में से देखा जाएगा 12,9,8,1,3,14 अब देखा आपका ये एक के पूरा होगा एक के कैसे पूरा हुआ कैसे पता जल आपको आप लास्ट में पहुच गया हो तो इस एक iteration में बहर वाले इस वाले के के iteration में पहली iteration में आपका हर एक iteration में एक बड़ा नंबर की digit final हो जाएगी ये सबसे बड़ा नंबर है लिस्ट में आप देखा तो वह अपनी जगह पे पहुच गया है समझ गया है अब देखो अब दुबारा से के जगस्टू 1 के लिए चलेगा इधर बनाते हैं के जगस्टू 1 के लिए चलेगा फिर आई 0 आई 1 ऐसे करके है तो हमारे पास लिस्ट के आया भी फाइव नहीं है वो 12 9 8 1 3 14 ये हमारे पास लिस्ट है तो अब हमारा 12 और 9 में चेक होगा 9 छोटा है तो 12 9 8 1 3 & 14 तो अब इन दोनों में चेक होगा इन दोनों में चेक होगा स्वैप हो जाएगा ठीक है 9 12 12 नहीं सॉरी 8 12 1 3 & 14 ओके तो आई इस उगस्ट तो थीगा ये दोनों चेक होँगे 9 8 1 12 3 & 14 राइटिंग को थोड़ा एग्नोर करना पहली बार होड़ा है इसे ठीक है तो 9 8 अब यहां पर इन दोनों को compare करेंगे 1 3 12 & 14 देखो अब जब आप लास्ट में इन दोनों compare करोगे तो आपको swap करने की जरूत ही नहीं है क्योंकि वह पहले से ही सेट है दो फस्ट इट्रेशन में फस्ट वाई इट्रेशन में हमारे पास यह आ गया था सबसे बड़ा नंबर अब उससे चोटा जो है यह वाला हमारी सेकंड इट्रेशन में यानि case goes to one के लिए आ चुका है अपनी इस फिक्स टीजगा पर ठीक है तो अब ऐसे ही हम चलाएंगे case goes to two के लिए और आसी चलाएंगे case goes to three के लिए तब तक चलता रहेगा जब तक one आप्टे सबसे चोटा यह यहां पर ना आ जाया समझ गए सब तक सलता रहेगा जैसे के इस उकस टू के लिए दिखाते हैं का इस उकस टू जीरो क्या होगी है मैं पास 9 8 1 3 12 14 तो अब ये दोनों स्वाप हो जाएंगे ठीक है फिर 8 9 1 3 12 14 फिर ये दोनों स्वाप हो जाएंगे 8 9 9 3 12 14 फिर ये दोनों स्वाप होंगे 8 1 3 9 12 14 तो अब देखो 9 अपनी जगह पहुच गया अब ऐसी के जोस टू 3 के लिए जाब हम चलेंगे के जोस टू 3 इस वोस टू 0 है पास लिस्ट के ये ट वन टी नाइन 12 14 तो इन दोनों में कंपेर कर रहा 1 8 3 9 12 14 इन दोनों में compare कर रहा हूं 1 8 3 sorry 1 3 8 9 12 14 इसको दोबारा से लिख देता हूं 1 3 8 9 12 14 तो देखो ascending order में list आ करी ठीक है कैसे हुआ यह दो follow वो coding जो होगी वो मैं आपको समझाओंगा अभी आपको इसका algorithm समझाया है तो यह एक introductory वीडियो आप समझ सकते हैं इसको bubble sort का ठीक है तो insertion sort के लिए अलग वीडियो बना देंगे ज्यादा बढ़ी नहीं करते हैं वीडियो को तब तक के लिए bye bye all the best take care त्यानक अपना कि अपड़ी नहीं एक पूार को बढ़ी कर सकते हैं श्यानक